ऑल इंडिया जनांदोलन संघर्ष मोर्चा ने देश भर में सहारा इंडिया के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। गौरतलब है कि मंगलवार को झारखंड की राजधानी रांची में बाइक रैली का आयोजन किया गया। इस रैली का आयोजन झारखंड प्रदेश अध्यक्ष नागेंद्र कुशवाहा के नेतृत्व में किया गया। दरअसल निवेशकों और एजेंटों के भुगतान को लेकर रांची राजभवन पर 2 सितंबर महाधरने का कार्यक्रम है। इसी की तैयारी के लिए पूरे शहर में जन जागृति अभियान चलाया गया और आम जनता को समझाया गया कि सहारा में पैसे किसी भी स्कीम में ना जमा करें। सहारा इंडिया और केंद्र सरकार को चेतावनी दी गई कि सहारा में जमा पैसे जो पूरा होने के बाद भी कई बरसों से भुगतान नहीं कर रहा है, उसे जल्द भुगतान करवाए। दरअसल भुगतान को लेकर सहारा इंडिया के खिलाफ राष्ट्रीय स्तर पर लड़ाई लड़ रहे ऑल इंडिया जनांदोलन संघर्ष मोर्चा ने देश भर में आंदोलन करने की रूपरेखा तैयार कर ली है। संगठन 2 सितंबर को झारखंड की राजधानी रांची में, 7 को धनबाद में और 10 को उत्तर प्रदेश की बस्ती जिले में धरना प्रदर्शन करने जा रहे हैं। संगठन 2 सितंबर को झारखंड की राजधानी रांची में, 7 को धनबाद में और 10 को उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में धरना प्रदर्शन करने जा रहे हैं। अगले महीने महाराष्ट्र विधानसभा का घेराव करने की भी योजना है। राजस्थान से भरतपुर से जयपुर तक रथ यात्रा के साथ जन जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। बिहार में प्रदेश अध्यक्ष मोहित कुमार, संतोष अग्रवाल और अनिल सिंह की अगुवाई में 38 जिलों में रथ यात्रा एवं अंत में गांधी मैदान में एक बड़ी जनसभा का आयोजन होगा। छत्तीसगढ़ में भी विधानसभा का घेराव करने की तैयारी है। पंजाब के पटियाला में तिरंगा यात्रा एवं जन जागरूकता अभियान की शुरुआत होने जा रही है। असम में अक्टूबर में विधानसभा का घेराव होगा। मध्य प्रदेश में विधानसभा का घेराव होगा। 6 अक्टूबर को देश के हर जिले मुख्यालय पर एक साथ क्रमिक आमरण अनशन एवं धरना प्रदर्शन होगा। 11 अक्टूबर को देश के हर जिले मुख्यालय पर एक साथ क्रमिक आमरण अनशन एवं धरना प्रदर्शन होगा। संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष अभय देव शुक्ला ने कहा है कि ऑल इंडिया जनांदोलन संघर्ष मोर्चा अब आंदोलन के बल पर सहारा निवेशकों को उनका भुगतान कराएगा। देश भर में आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर ली गई है। उन्होंने कहा कि सहारा के चेयरमैन कितने भी हथकड़े अपना लें, पर उनको निवेशकों और एजेंटों का भुगतान करना ही होगा। उन्होंने कहा कि देश में जितने भी संगठन सहारा इंडिया के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं, सभी की लड़ाई और मंजिल एक ही है।
सबको मिलकर बस निवेशकों और एजेंटों का पैसा दिलवाना है। अभय देव शुक्ल ने कहा कि ऑल इंडिया जनांदोलन संघर्ष मोर्चा अब युद्ध स्तर पर सहारा के खिलाफ मोर्चा खोलेगा। देश भर में सहारा निवेशकों और एजेंटों को एकजुट किया जाएगा। सहारा के खिलाफ इतना बड़ा आंदोलन होगा कि केंद्र सरकार को हस्तक्षेप कर सहारा निवेशकों को पैसा दिलवाना ही पड़ेगा। उन्होंने कहा कि 6, 7 और 8 अगस्त को दिल्ली जंतर मंतर पर हुए आंदोलन के बाद देश में सहारा इंडिया के खिलाफ माहौल बन रहा है। हमें अब यह लड़ाई किसी भी हालत में जीतनी है।